कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। बोलो हरिवंश महापुराण की जय। वैशंपायन ऋषि कहते हैं कि हे राजन, देवऋषि नारद जी के चले जाने पर एक दिन ब्रह्मा अपने पुत्र सनकादिक प्रजापति दक्ष के साथ भगवान शिव जी इंद्र मरुदगणों के साथ भगवान श्री कृष्ण के दर्शन करने द्वारका जा पहुंचे। साथ में सिद्ध गंधर्व यक्ष और किन्नर थे, जहाँ नाना प्रकार की सिद्धि सिद्धि परिपूर्ण द्वारका में क्षण क्षण में नवीन मान भगवान के श्री विग्रह का दर्शन पाकर के अपने नेत्रों को तृप्त कर रही थी। भगवान श्री कृष्ण का नंदन वन नंदन वन के पुष्पों से पूजन करते हुए सभी देवताओं ने आकर के प्रणाम करा। वहां पर भगवान के दर्शन करके सभी देवता बड़े प्रसन्न हुए। सभी ने भगवान से कहा कि हे प्रभु, आपने हमारी प्रार्थना पर पृथ्वी का भार उतारा, धर्म की स्थापना करके लोक में कीर्ति का विस्तार किया। अब यहाँ का कोई कार्य शेष नहीं रहा। आपको अवतीर्ण हुए एक से पच्चीस वर्ष हो चुके हैं। यदि आपकी इच्छा हो तो आप अपने परम धाम को पधारें, लोकपालों सहित हमको और हमारे लोगों को पवित्र करें। भगवान ने कहे, ब्राह्मण, तुम्हारा कहना ठीक है। मैं यादव कुल का संहार हो जाने पर अपने लोक में आ सकूंगा, क्योंकि अगर ये यदुकुल शेष रहा तो ये बड़ा ही बलवान है, सारे संसार का नाश हो जाएगा। भगवान के इस कथन का ब्रह्मा देवता प्रणाम करके वहां से चले गए। भगवान ने अपनी इच्छा से द्वारका में धूमकेतु का उदय करा दिया और तेरह दिन का पक्ष हुआ। तेरह दिन का पक्ष जिस वर्ष जिस महीने पड़ता है उस महीने विनाशकारी उत्पात होते हैं, उसे विध्वंसक पक्ष कहा जाता है, खप्पर योग कहा जाता है, जिसके कारण भूकंप, उल्कापात, दिग्दाय नाना प्रकार के भीषण उत्पात होने लगे। भगवान ने यदुवंशियों को बुलाकर के कहा कि बड़े बड़े यदुवंश में उत्पात हो रहे हैं, यदुकुलों को ब्राह्मणों का श्राप हो चुका है।
और ब्राह्मणों के श्राप का निवारण होना बहुत कठिन है, इसलिए हमको प्रवास क्षेत्र चलना चाहिए। वहां चलकर के स्नान तर्पण देवताओं का पूजन करें, ब्राह्मणों को नाना प्रकार का भोजन करा करके दान दे करके इस संकट से दूर हो जाएं। भगवान की आज्ञा पा करके सभी यदुवंशी अपने अपने रथों पर सवार होकर के उसी समय पर प्रवास क्षेत्र की तैयारी करने लगे, चल दिए। एकांत में भगवान को देख करके उद्धव ने आकर के प्रणाम करा और कहा कि प्रभु, मैं समझ गया कि आप क्या करना चाहते हैं। भगवान, मैं तो आधे क्षण भी आपके चरण कमलों को छोड़ नहीं सकता। कृपा करके मुझे भी अपने धाम लेते चले, क्योंकि मुझे पता चल गया है कि आप पृथ्वी का त्याग करने वाले हैं। स्वधाम स्वधामम मम मामपि ही आपका वियोग मैं सहन नहीं कर सकता। उद्धव के इस प्रकार से वचन सुनकर के भगवान ने कहा कि हे उद्धव, तुमने जो कहा ठीक है, परंतु ब्रह्मा देवता मुझे अपने परम धाम में देखने की इच्छा कर रहे हैं। मैंने जिस कारण अवतार लिया था वो कार्य संपन्न हो चुका है। मेरा कुल भी ब्राह्मणों के श्राप से नष्ट हो जाएगा। परस्पर एक दूसरे को नष्ट कर डालेंगे। आज से सातवें दिन समुद्र इस नगरी को डुबो देगा और मेरे पृथ्वी छोड़ते ही कलयुग का पृथ्वी पर आक्रमण हो जाएगा। उससे मनुष्यों की अधर्म में रुचि होने लगेगी। तुम भी अपने बंधु बांधवों का स्नेह त्याग कर मुझ में चित्त लगा करके सर्वत्र समदृष्टि रखते हुए पृथ्वी पर विचरना। मन वाणी चक्षु स्रोत इंद्रियों से जो कुछ देखा सुना कहा जाता है वो सब माया का प्रपंच है। स्वप्न के समान ये माया झूठी है। तुम इसे मेरा ही स्वरूप समझ कर के ध्यान करो। संसारिक विपत्तियां मेरे वियोग का कष्ट न सता सकेगा। हे उद्धव, संसार में जो कुछ है ये सब मेरी माया है। उद्धव ने कहा कि हे योगेश्वर, आपने जैसे त्याग का वर्णन किया उसका पालन तो विषयी पुरुषों के लिए अत्यंत कठिन है। मैं संसारिक पदार्थ, स्त्री, पुत्र, देहादि में आसक्त हूँ। मुझे तो आप कोई ऐसा उत्तम साधन बताइए जिसका पालन मैं सरलता से कर सकूं, क्योंकि मेरी दृष्टि में आपके अलावा कोई ऐसा तत्व उपदेश देता हुआ दिखाई नहीं पड़ता। सभी तो आपकी माया जाल से मोहित होकर के फंसे हुए हैं। आप सर्वज्ञ, सर्वशक्तिमान, अविनाशी परम ब्रह्म हैं। मैं आपकी शरण में हूँ, आपका चरण सेवक हूँ, मुझे सुगमता से उपदेश करें। भगवान ने कहा, उद्धव, संसार में प्राय विवेकी पुरुष विषय वासना से अपनी आत्मा स्वयं साधन द्वारा उद्धार करते हैं। पशु पक्षी कीट पतंग आदि के शरीर में भी आत्मा गुरु के समान हित अहित का ज्ञान कराती है। कोई भी गलत काम हो रहा हो तो आत्मा एक बार ज़रूर कहती है कि ये गलत है और सही काम में अपनी अभिव्यक्ति खुशी ज़ाहिर करती है। यद्यपि आत्मा के निवास की बहुत सी नगरियाँ हैं, पुरियाँ हैं शरीर में, परंतु उनमें मनुष्य शरीर सर्वोत्तम बताया गया है। गुरु कृपा से साधन संपन्न प्राणी साधन द्वारा इसी शरीर में आत्मा का प्रत्यक्ष बोध कर लेते हैं। हे उद्धव, कुछ शाब्दिक विद्वान अनुमान अर्थपत्ति से उसका ज्ञान प्राप्त कर लेते हैं, किंतु वो ज्ञान वाचिक है, उससे ब्रह्म की निवृत्ति नहीं हो सकती। इस विषय में मैं तुम्हें सुंदर उपदेश सुनाता हूँ। हमारे पिता में यदु, उनका दत्तात्रेय का संवाद हुआ था। एक बार महाराज यदु ज्ञान प्राप्ति की इच्छा से विचरण कर रहे थे। विचरण करते हुए उन्होंने एक अवधूत को देखा, उनको प्रणाम करके कहा कि आपने कर्तव्य भावना से रहित होकर ये सद्बुद्धि कहाँ से प्राप्त करी? आप बल पर आप ज्ञानी होते हुए भी संसार में अज्ञानी की भांति विचरण करते हैं। मनुष्य की संसार में किसी न किसी कामना से प्रवृत्ति हुआ करती है। आप कोई प्रयत्न नहीं करते, स्त्री पुत्र से भी रहे थे, फिर भी आत्मा आनंद से परिपूर्ण है, इसका कारण क्या है? दत्तात्रेय ने कहा कि हे राजन, मैंने चौबीस गुरु बनाए हैं, उनके नाम सुनो। पहला पृथ्वी, वायु, आकाश, जल, अग्नि, चंद्रमा, सूर्य, कबूतर, समुद्र, अजगर, पतंगा, भ्रमण, वैश्या, कुर पक्षी, बालक, कुआरी कन्या, सरकित, सर्प और मकड़ी और भृंगी। ये मेरे चौबीस गुरु हैं, इनसे मैंने शिक्षा ग्रहण करी है। पृथ्वी, उसमें सहनशीलता बहुत होती है, उससे सहनशीलता सीखी। वायु से, प्राण वायु से केवल अपने शरीर की रक्षा के लिए आहार करना, इंद्रियों की तृप्ति के लिए नहीं, ये मैंने प्राण वायु से सीखा। आकाश से असंगता, आकाश सबको पृथ्वी से जुड़ा हुआ दिखाई देता है, फिर भी सबसे दूर रहता है। जल से शुद्धता, अग्नि से सर्वभक्षी होना, परंतु किसी के गुण दोष ग्रहण ना करना। चंद्रमा से आत्मा अविनाशी है, शरीर का विनाशी भाव सीखा। जैसे चंद्रमा की कलाओं का नाश होता है, चंद्रमा का नहीं होता, वैसे शरीर का नाश होता है, आत्मा का कभी नाश नहीं होता। आत्मा का भेद उपाधियों से होता है, ये मैंने सूर्य से सीखा।
जैसे सूर्य एक है, परंतु जल के अनेक गणों में अलग अलग दिखाई देते हैं, वैसे आत्मा एक है पर अनेक शरीरों में दिखाई देती है। मैंने कबूतर से सीखा, किसी से ज़्यादा प्रेम ना करें, संग ना करें, अन्यथा कबूतर की भांति शिकारी के जाल में फंस जाते हैं। मैंने देखा एक कपोत कपोती घोंसला बनाकर रहते थे, दोनों में बहुत प्रेम था, एक दूसरे से अलग नहीं होते थे। कपोती को जो भी वस्तु की इच्छा होती, कपो कबूतर उसे ला करके देता था। एक दिन समय आने पर कपोती ने बच्चे पैदा करे, बच्चे बड़े सुंदर थे। उनकी चींची से कबूतर बड़ा प्रसन्न होता था। देव योग से एक दिन एक शिकारी ने जाल फैला करके बच्चों को पकड़ लिया। कपोती कपोत चारा लेकर के लौटे। जाल में फंसे हुए बच्चों को देख करके कपोती बिलखने लगी और फड़फड़ाती हुई। पता था कि मैं बचा नहीं सकती, फिर भी उस जाल में जाकर के गिर गई, स्वयं फंस गई। कबूतर ने देखा कि प्राण प्यारी पत्नी बच्चे फंसे हुए हैं, वो भी जाकर के दुखी होकर के जाल में गिरा और वो भी फंस गया। इसी तरह से हे राजन, संसार में रह कर के बच्चों का पालन पोषण करना मना नहीं है। कुटुंब का पालन पोषण करें, किंतु आसक्ति पूर्वक जो कुटुंब का पालन पोषण करता है उसका सपरिवार नाश हो जाता है। मैंने कबूतर से सीखा, बच्चों का पालन पोषण करो। जो मनुष्य भक्ति का खुला द्वार छोड़ करके दुर्लभ मनुष्य शरीर पा करके गृहस्थ आश्रम में कपोत के समान आसक्त रहता है, वो मुक्ति पर सवार होकर के भी नीचे गिर जाता है। इसलिए पालन पोषण करते हुए प्रभु का ध्यान रखो और संसार से बचने की कोशिश करो। सैकड़ों योनियों में भटक करके ये जीव भगवत कृपा से मनुष्य शरीर को प्राप्त करता है। और इस मनुष्य शरीर में हे राजन, सबसे बड़ी योनि ब्राह्मण तत्व की होती है, जो ब्राह्मण तत्व की प्राप्ति अत्यंत दुर्लभ होती है। जो ब्राह्मण बनकर के भी विषय और इंद्रियों को तृप्त करता है, वो हाथ में आया हुआ अमृत प्रसाद भी नीचे गिरा देता है। इसलिए मनुष्य शरीर पा करके और मनुष्य में भी अगर ब्राह्मण बन गए हो, वैष्णव बन गए हो, तो कोशिश करो कि मनुष्य शरीर से हमें उद्धार पाना है, आत्मा को मुक्त करना है, परमात्मा को प्राप्त करना है।
हे राजन, इस तरह इंद्रियां विषय सुख भी मनुष्य को स्वर्ग नरक में गिरा देता है, इसलिए विवेकी पुरुष उन्हें प्राप्त करने की चेष्टा ना करें। जो भगवान की इच्छा से मिल जाता है उसी में खुश रहना चाहिए, संतोष रखना चाहिए। ना मिलने पर उसकी चिंता ना करें। अजगर के समान, जैसे अजगर है, अजगर सोता रहता है, एक जगह रहता है, फिर भी परमात्मा उसे प्राप्त करा देते हैं। इसी तरह से गृहस्थ आश्रम में कर्म करो, परंतु जो कर्म करके फल मिल रहा है उसी में खुश रहना चाहिए। ये मैंने अजगर से सीखा। समुद्र से गंभीरता सीखी। समुद्र में से नदियां निकलती हैं फिर भी पानी नहीं घटता, और नदियां गिरती हैं फिर भी नहीं बढ़ता। इसी प्रकार से दुख में और शोक में, दुख में दुखी नहीं होना चाहिए और खुशी में ज़्यादा खुश नहीं होना चाहिए। ये मैंने समुद्र से सीखा। साधक को चाहिए स्त्री, स्वर्ण, आभूषण, वस्त्र, ये सभी मायक द्रव्य हैं, इनमें ज़्यादा ना फंसे, नहीं तो पतंगा का कीड़ा जैसे दीपक की लो को दे करके उसके पास जाता है, नष्ट हो जाता है, वैसे साधक भी भ्रष्ट हो जाता है। मैंने आगे जाकर के भिक्षा का संग्रह ना करें। प्राणी को चाहिए जो सन्यासी हैं, सन्यासी को पहले दिन का जो भोजन मिल गया उसी में खुश रहे, दूसरे दिन की चेष्टा ना करें। ये मैंने मधुमक्खी से सीखी। मधुमक्खी इकट्ठा करती जाती है, खुद अपने पेट में नहीं खाती, सोचती है कि जब ज़्यादा शहद इकट्ठा हो जाएगा तब खाऊंगी। और मधुहर्ता आता है, मक्खियों को मारता है, भगा देता है और सारा शहद ले जाता है। इसी तरह से जो धन इकट्ठा करने में लगे रहते हैं उसका उपयोग कोई और ही करता है। सन्यासी को चाहिए, भगत को चाहिए, पर स्त्री का कभी भी, जो गृहस्थी है पर स्त्री का, सन्यासी किसी भी स्त्री का स्पर्श ना करे। यहाँ तक कि लकड़ी की बनी हुई हो, फोटो भी हो, तब भी नहीं छूना चाहिए, न उसे बुरी दृष्टि से देखना चाहिए। अन्यथा जैसे हाथी पकड़ने वाले गड्ढा खोदते हैं, ऊपर जाल बिछाते हैं, लकड़ी की हथनी खड़ी कर देते हैं, हाथी दौड़ कर के आता है, उस गड्ढे में गिर जाता है। इसलिए इन बातों का ध्यान रखें। जो लोभी मनुष्य किसी को एक कौड़ी भी उठा करके नहीं देते, धन इकट्ठा करते रहते हैं, ऐसे पापियों का धन दूसरे ही चुरा करके उसको मौत से उड़ाते हैं। इसलिए धन का प्रयोग भगवत संबंधी कीर्तन भगवान के भजनों में करना चाहिए।
कभी भी गंदे गीत नहीं सुनने चाहिए, क्योंकि जैसे शिकारी गाना बजाता है, सारंगी बजाता है, हिरन उस संगीत के द्वारा मोहित होकर के उसके जाल में उसके बाणों का शिकार हो जाता है। और कभी भी एक चटोरी जवान का विश्वास नहीं करना चाहिए। हे राजन, ये चटोरी जो जवान है ये इस प्रकार से है जैसे मछली पकड़ने वाला लोहे के कांटे में आटे की गोली लगाता है, मछली उसे खाने के लोभ में उस कांटे में फंस जाती है। इसलिए चटोरी जबान का अपने में पूर्ण विश्वास ना करके चले, इसे अपने बस में रखे। दूसरों से किसी प्रकार की आशा लगाना ही सबसे बड़ा कलेश होता है, इसलिए किसी से आशा नहीं लगानी चाहिए। ये मैंने पिंगला वैश्या से सीखा। एक पिंगला नाम की वैश्या थी, सुबह से श्रृंगार करके बैठी हुई थी, शाम तक कोई ग्राहक नहीं आया। वो उदास हो गई, मन में धिक्कारी आई। जब मैं जवान थी तब लोगों की लाइन लगती थी, आज मैं आशा लगाए बैठी हूँ, बुढ़ापा आ गया है, कोई मुझे पूछता नहीं है। अगर मैंने इतना प्रेम श्री कृष्ण से किया होता तो आज मुझे परमात्मा मिल जाते। पिंगला वैश्या उसी समय सब कुछ त्याग करके भगवान के भजन के लिए चल दी। इसलिए संसार में किसी से भी आशा नहीं लगाए। अगला मैंने भृंगी से भी सीखा। जैसे भृंगी होता है, किसी भी कीड़े को ला करके अपने गुफा में बंद कर देता है, वो किसी भी प्रजाति का कीड़ा हो, भृंगी के डर के मारे उसका ध्यान करते करते भृंगी बन जाता है। इसी तरह से अगर हम परमात्मा का दिन और रात ध्यान करें तो हम नर से नारायण बन सकते हैं, संसार से आवागमन से मुक्त हो सकते हैं। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे उद्धव, जो प्राणी या जीव नाना प्रकार के पाप कर्मों के द्वारा धन संचय करके स्त्री पुत्र का पालन पोषण करता है, परंतु शरीर भी अंत में से छोड़ करके स्वयं नष्ट हो जाता है, फिर इसके दुखों का अंत नहीं होता। कारण किसी ना किसी वासना को लेकर के प्राण त्यागता है, फिर उसमें दोबारा जन्म होता है, आवागमन के चक्र से मुक्त नहीं हो पाता। इसलिए इंद्रियों को वासनाओं से हटा करके भगवान में लगाना चाहिए। ब्रह्मा ने अपनी माया से, शक्ति से पशु पक्षी कीट पतंग नाना प्रकार की सृष्टि करी है। इससे ये जीव निकल नहीं पाता, केवल भगवान की भक्ति के सहारे निकल सकता है।
इस प्रकार से दत्तात्रेय जी ने कहा कि जब तक शरीर स्वस्थ हो, कोई बीमारी नहीं लगी हो, बुढ़ापा नहीं आया हो, इंद्रियों की शक्ति नष्ट नहीं हुई हो, उससे पहले ही अपने उद्धार का प्रयत्न कर लेना चाहिए। अन्यथा किसी व्यक्ति के घर में आग लग जाए और आग लगने के बाद में कुआं खोदे, पानी का इंतजाम करे तो उससे कोई लाभ नहीं। जहां पर आग का डर है तो पहले से ही पानी का इंतजाम रखना चाहिए। इसी तरह से जब समय हाथ से निकल जाता है फिर मुक्ति के लिए कोशिश करना सब बेकार होता है। वैशंपायन ऋषि कहते हैं, राजन, इस तरह से भगवान श्री कृष्ण उद्धव को उपदेश देने लगे। बोलो हरिवंश महापुराण की जय।